हेलो दोस्तों, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, मैंने आपके साथ बहुत सारी रेमेडीज़ झाइयों के रिगार्डिंग शेयर की है। झाइयों को किस तरीके से दूर कर सकते हैं, दाग धब्बों को दूर कर सकते हैं और बहुत सारी ऐसी रेमेडीज़ बताई हैं जो कि 110% इफ़ेक्टिव होती हैं और बहुत सारे लोगों की झाइयाँ भी दूर हुई हैं। आज मैं आपके साथ वैसी एक रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जिससे कि आप अपनी स्किन की टाइटनेस को बढ़ा सकते हैं, स्किन की सॉफ्ट जो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है उसको सॉफ्ट बना सकते हैं। कांति में आपका चेहरा हो जाएगा, चमकने लगेगा, निखार आना शुरू हो जाएगा। कुछ ही दिनों उसका इस्तेमाल करके आप देखेंगे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे में कोई भी जो रिंकल्स हैं या पफनेस है, आंखों के नीचे बहुत सूजन आ जाती है या स्किन बहुत ज़्यादा डल नज़र आती है, सन स्पॉट्स हैं या सन एक्सपोज़र हैं, वो कोई भी समस्या आपको नहीं होगी। साथ ही साथ आपकी रंगत भी निखरेगी, यानी कि आपके चेहरे का जो टोन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फेयर होने वाला है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को बनाना। रेमेडी पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको शहद लेना है। आप यहाँ पे ऑर्गेनिक रॉ शहद का इस्तेमाल करते हैं स्किन के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि कोई भी नुकसान नहीं पहुँचाती। लेकिन अगर आप के पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद की क्वांटिटी आपको कम ही रखनी है दोस्तों। शहद आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है, साथ ही साथ दाग धब्बों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। स्किन को टाइट करती है और स्किन में कसावट लेकर के आती है। स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करती है लंबे समय तक। अगर आप शहद का इस्तेमाल करते हैं तो आप ये जानते होंगे कि शहद किस तरीके से आपकी स्किन के लिए फ़ायदेमंद है। आपको यहाँ पे एक बोल लेना है और इस बोल में सबसे पहले आपको ऐड करना है ये पाउडर। दोस्तों आपको यहाँ पे लेना है मुलेठी पाउडर, जिससे जिसे कि यष्टि मधु भी कहते हैं। मुलेठी स्किन की रंगत को निखारने के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, इसीलिए इन्हें ब्यूटी प्रोडक्ट्स में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। छोटा बच्चा हो या बड़ा हो, आप मुलेठी का इस्तेमाल करते हैं तो दिन ब दिन आप देखेंगे कि आपकी स्किन की जो रंगत है वो धीरे-धीरे निखरने लगी। यानी कि इंस्टेंट अगर आपको स्किन में ग्लोइंग चाहिए तो आप मुलेठी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक दिन में ही आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा क्लीन कर देती है। इसके साथ साथ मुलेठी आपकी रंगत को निखारने के साथ साथ आपके चेहरे को कसावट देती है। आपकी स्किन के जो रिंकल्स हैं, जो फाइन लाइन्स है, उनको भरने में, कवर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि आपकी स्किन में जो भी लाइंस दिख रही हैं या झुर्रियाँ दिख रही हैं, सिकुड़न दिख रही है, वो आपको नज़र नहीं आएगी। तो आपको यहाँ पे मुलेठी का इस्तेमाल लगभग एक चम्मच के करीब करना है। और दोस्तों इस रेमेडी को आपको डेली बनाना है, डेली यूज़ करना है। इस रेमेडी को बना के आपको लंबे समय तक रखना नहीं कि आपने एक बार बना लिया और डेली इसे इस्तेमाल करें, नहीं, आपको फ्रेश बनाना है और फ्रेश यूज़ करना है। तो एक चम्मच हम यहाँ पे मुलेठी पाउडर लेंगे।
सो गाइस, मैंने यहाँ पे एक चम्मच मुलेठी पाउडर ले लिया है। अब सेकंड नंबर पे आपको यहाँ पे शहद ऐड करना है। शहद की क्वांटिटी आपको बहुत कम रखनी है दोस्तों, यानी कि सिर्फ एक चौथाई चम्मच ही आपको यहाँ पे शहद का इस्तेमाल करना है। तो मैं यहाँ पे देखिए शहद को ले रही हूँ इस तरीके से, और बस बहुत ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करना है बिकॉज़ हम इसे थोड़ी क्वांटिटी में बना रहे हैं सिर्फ अपने फेस और नेक एरिया को कवर करने के लिए, इसलिए शहद की मात्रा को उतना ही रखिएगा। थर्ड नंबर पे आपको यहाँ पे ऐड करना है, इसे मिक्स करने के लिए एक अच्छा बैटर पेस्ट बनाने के लिए आपको यहाँ पे रोज़ वाटर ऐड करना है। आप चाहें तो डिस्टिल वाटर या फिर नॉर्मल पानी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन रोज़ वाटर क्लिनजिंग करती है आपके चेहरे की, आपके चेहरे में एक स्मूथनेस लेकर के आती है और इसकी जो फ्रेशनेस होती है, जो इसकी फ्रेगनेंस है, वो आपको लंबे समय तक आपकी स्किन में खुद महसूस होगी कि ये कितनी देर तक आपकी इसकी जो फ्रेगनेंस है वो लंबे समय तक आपकी स्किन में रहेगी और साथ ही आपकी स्किन बहुत फ्रेश रहेगी रोज़ वाटर का इस्तेमाल करने से। तो आपको इतना दो से तीन चम्मच लेना है और अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको पैक थिक लगता है तो आप थोड़ा सा और इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, अदरवाइज़ पहले अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको मिक्स करना है और इसमें किसी भी तरह का लम्स गुठलियाँ ना रहें और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आपको इसे पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। सो गाइज़, मैंने यहाँ पे इसे पेस्ट बना लिया है। आपको ये बहुत रनी यानी कि गीला लग रहा होगा, बट आपको ऐसे ही रखना है। आपको लगाना कैसे है, पहले तो अपने चेहरे को और नेक एरिया को अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद किसी ब्रश की हेल्प से आपने या फिर फिंगर टिप की हेल्प से अपने पूरे फेस में आइज़ एरिया को छोड़ करके इसे अप्लाई कर लेना है। पूरे नेक में इसे कवर करना है और इसे छोड़ना है ड्राई होने के लिए। जब ये ड्राई हो जाए तब आपको इसे नॉर्मल ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। सिर्फ इतना ही करना है और इसे डेली आपको रात में सोने से पहले इस्तेमाल करना है दोस्तों, और डेली करना है। आप देखिए कुछ ही दिनों में आपकी जो प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं अपनी स्किन की, अपनी त्वचा के रिगार्डिंग, अपने आँखों के नीचे जो आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा कालापन आ जाता है या बहुत ज़्यादा सूजन हो गई है या बहुत ज़्यादा रिंकल्स की समस्या है और दाग धब्बे आपको दिखते हैं, रंगत नहीं है, डल है, सन स्पॉट्स हैं आपकी स्किन में और या सन एक्सपोज़र की वजह से चेहरा कहीं ज़्यादा डार्क है और कहीं लाइट है, तो वो इसे इवन टोन करेगी। ये रेमेडी इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है, मैं खुद इसका इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मैं इसे काफ़ी अच्छे तरीके से आपको बता सकती हूँ कि ये कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों आपको इसे रेगुलर ही बनाना है और रेगुलर रात में सोने से पहले लगाना है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। Bye bye and take care.